हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे। तो चलो आज बनाने चलते हैं कटहल की रेसिपी। तो ये देखो मैंने कटहल बनाया है। सच बताना, लग रहा है ना एक ये कि कोई चिकन या Mutton के पीस पड़े हुए हैं। बिल्कुल चिकन और Mutton जैसा टेस्ट आ रहा है। अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे ना kathalkisabzi तो चिकन और Mutton भी फेल है। ये देखो बहुत ही टेस्टी, लाजवाब और शानदार बने थे। मैं कैसे बताऊं आपको, बता नहीं सकता। बस एक बार आप लोग जो तरीका मैंने बताया है उस तरीके से अगर बनाओ, फिर कमेंट सेक्शन में बताना कि आपकी रेसिपी कैसे बनी है। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं इस रेसिपी को। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय और स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल का नाम है Thusoo Kitchen। और अगर आप लोग नए हैं बिल्कुल मेरे चैनल पे, तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है मैंने देखो कटहल लिए हैं। तो कटहल को मैंने पानी में डालकर ये देखो धो लिया, सही से वॉश कर लिया है। अब सबसे ज़रूरी बात यह है कि जो अगर कटहल से मार्केट से अगर आप कटहल लेने जाते हो ना, तो मार्केट में जिससे भी आप कटहल लो उनको बोलना कि वो जो कटहल के पीसेस है थोड़े बड़े बड़े दें। इससे क्या होगा कि जब आप कटहल को फ्राई करोगे तो उसके वो जो टूटेंगे नहीं। अगर आप छोटे पीसेस ले लोगे ना तो आपके कटहल गल भी जाएंगे और वो टूट भी जाएंगे फ्राई करते टाइम। तो ये देखो मैंने ये कटहल है ना, कटहल में कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा है जिसका हमें कोई यूज़ नहीं है, तो मैंने उसे देखो काट दिए हैं। ये देखो ये एक्स्ट्रा पार्ट जो है इनको हमें काट लेना है। जब हम कटवा के लाते हैं तो वो एक्स्ट्रा पार्ट नहीं काट के देते, तो हमें ये काट लेना है ध्यान से। बट मेक श्योर गाइस कि अगर आप कटहल लेते हो मार्केट से तो उनको ज़रूर बोलना कि वो थोड़े बड़े पीसेस दे। अगर आपको चिकन और Mutton जैसा टेस्ट चाहिए ना अपने कटहल का, तो आपको जो कटहल के पीसेस है थोड़े बड़े ही चाहिए। तो चलो फिर अपना गैस ऑन करते हैं और लेते हैं कढ़ाई, और कढ़ाई में डालते हैं सरसों का तेल और फ्राई करते हैं फिर अपने कटहल। ये देखो मैंने अपने कटहल डाल दिया और कटहल को हम फ्राई करेंगे। आपको ना लो मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है ताकि कटहल जो है सही से फ्राई हो सके और उसके रेसे खुल सके। ये देखो इस तरीके से हमें अपने कटहल को लगभग 70 टू 80% फ्राई करना है। 70 टू 80% जब हमारे कटहल फ्राई हो जाएंगे, देखो लगभग ऐसे, तो इस स्टेज पर ना हम इसको निकाल लेंगे, क्योंकि ये ज़्यादा अगर फ्राई करोगे तो जल भी सकते हैं। तो इस, इस स्टेज तक आपको इनको फ्राई करना है, फिर हम इसे निकाल लेंगे। तो चलो हम निकाल लेते हैं अपने kathalfry। तो ये देखो गाइस, मैंने अपने जो है ये कटहल जो है इनको सभी को मैंने निकाल लिया है और निकाल के मैंने इनको बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो अब हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो देखो हमने लिया है 4 टमाटर, 10 से 12 जो है लहसुन की कलियां ली हैं, एक अदरक का छोटा टुकड़ा लिया है, 3 लार्ज साइज जो है मैंने Onion लिए हैं और 4 मैंने हरी मिर्च ली है। तो देखो कटहल जो है Meat style में बना रहे हैं, तो मीट जो है ना थोड़ा तीखा ही पसंद अच्छा लगता है, तीखा ही बनता है, तो इसलिए जो है मैंने थोड़ी मिर्ची की क्वान्टिटी 4 रखी है। आपको अगर थोड़ा कम तीखा पसंद हो और स्पाइसीनेस थोड़ा अगर कम खाते हो तो आप मिर्ची की क्वान्टिटी कम कर सकते हैं।
तो चलो मैंने लिया देखो चॉपर चॉपर में मैंने क्या करा, प्याज को अपने काट लिया और काट के मैं ना चॉपर चॉपर की हेल्प से इसको जो है रफली चॉप करूँगा। आप लोग ना सिंपल इसको काट भी सकते हैं। तो देखो मैंने कुछ प्याज के टुकड़े काट लिए और मिर्च काट लिए हैं और इसको मैं अब चॉपर की हेल्प से चॉप करूँगा। तो आप लोग सिंपल भी काट सकते हो, प्याज और मिर्च को काट सकते हो सिंपली चाकू की हेल्प से, बट सिंस मैंने, मेरे पास चॉपर है तो मैंने चॉपर चॉपर की हेल्प से इसको करा है। ठीक है गाइस, तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं अपने चॉपर को और करते हैं प्याज और मिर्च का चॉप। ये देखो, और जो मेरे पास अदरक और लहसुन थे ना, तो अदरक और लहसुन को भी मैंने देखो इस ग्रेटर की सहायता से ग्रेड कर लिया है। तो आप लोग भी, आप लोग के पास होगा तो आप लोग भी कर लेना, मैंने मिक्सी का इस्तेमाल नहीं किया है इसमें। तो टमाटर को भी देखो मैंने जो हमारे हमने जो टमाटर लिए थे, हमने उस टमाटर को भी ये देखो चॉपर की हेल्प से जो है इसका पेस्ट बना लिया है। आप सिंपल भी काट के डाल सकते हो या ग्रेड कर सकते हो। तो देखो मेरी पूरी प्रिपरेशन ये हो चुकी है जो हमारे, हमें हमें चाहिए। मैंने टमाटर को जो है ग्रेड कर लिए हैं, मिर्च और प्याज को ग्रेड कर लिया है और अदरक लहसुन देख ही लिया आपने। तो, तो चलो बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो बाकी तैयारी में लिया हमने टर्मेरिक यानी हल्दी लिया हमने एक छोटा चम्मच, और हमने लिया है क्या कहते हैं धनिया, धनिया पाउडर, कोरिएंडर पाउडर लिया है, आमचूर पाउडर लिया है, मैंगो पाउडर, और फिर हम लेंगे लाल मिर्च का पाउडर यानी रेड चिली पाउडर। तो ये हमारे बेसिक मसाले हैं, हमें यही लेना है। रेड चिली का हमने थोड़ा ज़्यादा लिया है और हमने गरम मसाला भी लिया। तो देखो गरम मसाला लिया है हमने, तो गरम मसाला का पाउडर भी आप लोग ले लेना। तो इन सभी मसालों को लेने हैं और इन सभी मसालों से ही हमारी जो है कटहल की जो सब्जी है वो तैयार हो जाएगी। तो ये देखो मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी डाल के ना हम इसको सभी मसालों को मिला देंगे और मिलाने के बाद ना हम इसको कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे और तब तक के लिए ना हम बाकी की तैयारियां करेंगे। तो चलो हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं तब तक के लिए। तो देखो जो बाकी का तेल बचा हुआ था उसी तेल में हमने थोड़ा सा तेल और ऐड किया और थोड़ा सा तेल ऐड करने के बाद हमने जो है खड़े मसाले ले लिया। तो खड़े मसाले में जो है हमने लिए हैं दो दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक बड़ी इलायची ली है, दो तेजपत्ते लिए हैं, दो छोटी इलायची ली है, एक star fool लिया है हमने, दो लौंग लिए हैं, दो लाल मिर्च लिए, सूखी लाल मिर्च, और छः से सात मैंने जो है वो काली मिर्च लिए हैं। तो आप भी ये बेसिक मसाले डालना और इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ठीक है गाइस, तो चलो बाकी की तैयारियां करते हैं। तो बाकी की तैयारियां में देखो हमने ये सब कुछ ले लिया और यही सब मसाले जो हैं हम अपने गरम, जब हमारा तेल गरम हो जाएगा तो उसमें हम सबसे पहले डालेंगे जीरा और जीरा के बाद हम डाल देंगे अपने सभी ये सूखे मसाले और फ्राई करेंगे थोड़ी देर तक, जब तक ये रोस्ट ना हो जाए सही तरीके से।
ये देखो, अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने चॉप्ड जो हमने प्याज और मिर्च को चॉप किया था वो हम डाल देंगे और इसको हम सही से फ्राई करेंगे। ये देखो गोल्डन होने तक इसको हम गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। फिर हम उसमें जो लहसुन ग्रेट किया था वो डाल देंगे। ये देखो, और इसको फ्राई करेंगे तब तक इसका रो फ्लेवर जो है ना, रो फ्लेवर ना चला जाए, इसका कच्चापन जो है लहसुन अदरक का ना कच्चापन रहता है, तो जब तक वो ना चला जाए तब तक इसको फ्राई करना है। इसको फ्राई करने के बाद जो हमने अपने टमाटर जो हमने चॉप करे थे, ग्रेवी बनाई थी, हम उसको डाल देंगे। ये देखो मैंने उसे डाल दिया है। ज़्यादा मेहनत नहीं करने, करनी पड़ेगी क्योंकि हम सब सारी मेहनत ना पहले ही कर चुके हैं। तो देखो ये जो है हम इसे तेज़ आंच पे रखेंगे और फिर हम इसे जैसे डालेंगे टमाटर, हम थोड़ा नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने से क्या होता है कि टमाटर जो है ना जल्दी पिघल जाते हैं, जल्दी मतलब गल जाते हैं, सॉरी <laughs> पिघल जाते हैं, गल जाते हैं। ये देखो जब आपके टमाटर कुछ कुछ ऐसे होने लग जाए ना, मतलब ये लगाओ जब तक मसाले वसाले ये जो, जो तेल वेल है ऊपर ना आ जाए ना तब तक हमें इसको फ्राई करना है, जब तक पूरे सही तरीके से ना गल जाए। जब आपके टमाटर लगभग 80% गल जाए ना तब उस टाइम जो है हम डाल देंगे इसमें अपने जो हमने मसालों का मैरिनेशन किया था, 15 मिनट के लिए रख दिया था, हम उसे डाल देंगे। ये देखो, और इसको फिर हम चलाएंगे, ये सभी मसाले डाल देंगे हम। और थो-, जो भी मसाले हमारे बाउल में बच गए हैं हम उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके भी हम जो है इसके अंदर डाल देंगे। ठीक है गाइस, तो बाउल में थोड़ा सा अगर मसाला बच जाता है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर लें, उसे फेंके ना, उसमें हल्का सा पानी डाल के भी आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, तो ये देखो मैंने जो है बाउल में थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया और ऐड करने के बाद क्या है हम जो है इसी में डाल देंगे। ये देखो सभी मसाले, प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्ची और खड़े मसाले ना बिल्कुल सही तरीके से एक दूसरे से मिल गए हैं और बिल्कुल ये देखो बिल्कुल सही से पक रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको 5 मिनट तक तो ओपन में चलाना है, पाँच मिनट में, पाँच मिनट तक ओपन में आपको इसको पकने देना है। फिर क्या करना है, करेंगे हम इसको ढक के कम से कम 5 से 10 मिनट तक पकाएंगे ताकि हमारे मसाले, टमाटर, ये सब चीज़ें ना, प्याज, ये सब चीज़ें सही तरीके से गल जाएं और जब तक जो है ये तेल वेल जो है ना ऊपर ना आ जाए तब तक ये होता है कि जब तेल वेल ऊपर आ जाता है ना तो इससे ये होता है कि हमारी ग्रेवी बिल्कुल सही तरीके से पक गई है। और फिर उसके बाद हम बाकी का प्रोसेस करेंगे। तो चलो अभी हम ढक देते हैं इसको और पकाते हैं इसको 5 से 10 मिनट, वो भी हल्की आंच पर।
तो चलो फिर देखते हैं हमारी ग्रेवी। तो ये देखो गाइस, बिल्कुल सभी मसाले सही तरीके से पक गए हैं, टमाटर भी सही तरीके से गल गए हैं, पूरा कलर देखो, मतलब टमाटर का कलर, लाल मिर्च का कलर देखो ऊपर आ रहा है, तेल देखो बिल्कुल ऊपर तक आ गए हैं। तो यही पहचान होती है कि हमारी जो ग्रेवी है ना वो बहुत अच्छी बनी है। इसी स्टेज पर जो है हम इसमें ऐड कर देंगे अपने कटहल जो हमने फ्राई किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद सभी को हम कोट कर देंगे, अपने सभी मसालों को हम जो कटहल है उसमें कोट कर देंगे। जो हमारे सभी मसाले हैं वो कटहल में जा सके और जो है उसका टेस्ट जो है ना अच्छा आ सके, सभी फ्लेवर जो है वो कटहल के अंदर जा सके। तो हम बिल्कुल सभी को मिक्स कर देंगे। कम से कम पाँच से सात मिनट तक इसको हम हल्की आंच पर इसी तरीके से पकाएंगे ताकि जो ये मसाले वसाले हैं ना, जो हमारे मसाले हैं, ग्रेवी है, टमाटर है, खड़े मसाले हैं, ये इन सब का फ्लेवर हमारे कटहल के अंदर जा सके, तभी तो आएगा टेस्ट चिकन और Mutton की तरह। तो आप लोग भी इसी तरीके से करना। ये देखो कितने टेस्टी डिलीशियस लग रहे हैं अभी से ही। तो चलो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं वाटर। तो वाटर गाइस आप थोड़ा कम ही ऐड करना। तो देखो मैंने वाटर इसमें ऐड कर दिया है। और अब इस स्टेज पर अगर आपको ना खड़े मसाले पसंद नहीं है, जैसे मुझे तेज़पत्ता पसंद नहीं है तो मैंने इसे को निकाल दिया। तो अगर आप लोगों को पसंद ना हो तो आप इसमें से निकाल सकते हैं। अब हम इसे निकालने के बाद कम से कम से थोड़ी देर तक चलाएंगे और चलाने के बाद ढक कर कम से कम हम इसको पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे हल्की आंच पर। तो पाँच से सात मिनट बाद हम देख लेते हैं अपनी सब्जी को कि कैसी बनी है हमारी कटहल। तो ये देखो गाइस, चारों तरफ बिल्कुल लाल लाल सा दिख रहा है। इसी से पता चल जाता है हमारी सब्जी बिल्कुल सही तरीके से पक गई है, मसाले सही से पक गए हैं। तभी तो ये जो साइड साइड में लाल रंग आ रहा है ना कलर, ये मसालों का और टमाटर का कलर है। तो ये देखो हमारे कटहल भी बिल्कुल सही तरीके से पक गए हैं, सब चीज़ें सही तरीके से पक गई हैं, जैसी बननी चाहिए ना हमारी वैसी बनी है। तो इसी स्टेज पर हम ऐड कर देंगे इसमें हरा धनिया, फ्रेश हरा धनिया, थोड़ा सा चाट मसाला, और फिर देखना कितना अच्छा टेस्ट आएगा आपकी कटहल की सब्जी का। आपका टेस्ट ही इन्हेंस हो जाएगा, बहुत अच्छा लगेगा। मुझे तो बहुत खुशबू आ रही है, मैं क्या बताऊं आप लोगों को गाइस, मेरा अभी से ही मन कर रहा है खाने का इस ग्रेवी को देख के। होटल और रेस्टोरेंट भी फेल है इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो। ये देखो ग्रेवी कितनी थिक और गाढ़ी बनी है। चाहे आप नान के साथ खाओ, चाहे रोटी के साथ खाओ, चाहे पूड़ी के साथ खाओ, आप किसी के साथ भी खाओगे ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो चलो मैं एक ना आपको पीस काट के दिखाता हूँ। ये देखो बिल्कुल सही तरीके से गल गए हमारे कटहल। ये देखो जैसे चिकन और Mutton होता है ना, थोड़ा काटने में उनको थोड़ा तोड़ने में, बाइट तोड़ने में प्रॉब्लम होती है, उसी तरीके से बिल्कुल। तो चलो सर्व करते हैं अपनी इस रेसिपी को।
तो ये देखो गाइस, मुंह में पानी आ रहा है मेरे को, मेरे से रहा नहीं जा रहा, मुझे बहुत तेज भूख लग रही है, मगर आप लोगों को दिखाना तो दिखाता हूँ। देखो मैंने सर्व किया है इसको गरम गरम रोटी, गरम गरम चावल, सलाद, यानी मतलब खीरा, टमाटर और मिर्च के साथ मैंने इस अपनी kathalkisabzi को सर्व किया है। बिल्कुल चिकन और Mutton जैसा लग रहा है। आप बनाओ और बताओ मुझे कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी है। बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है इसका, बहुत मतलब क्या बताऊँ, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है इसकी। तो मुझे तो बहुत ही भूख लग रही है और मैं चला इसको ठूसने के लिए। जब तक आप लोग जाओ मार्केट, kathal लेके आओ और बनाओ और मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपकी रेसिपी कैसी, आपकी रेसिपी जो है वो कैसी बनी है। और अगर आपको मेरी वीडियो जो है kathalkisabzi Mutton style और चिकन स्टाइल पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। और हाँ, अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि जैसे आप बेल आइकन को दबाओगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी मेरी न्यू वीडियोस की। जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूंगा तो उसका अपडेट आपके पास सबसे पहले आ जाएगा। तो मुझे बहुत ही भूख लग रही है, मैं चला अपने इस kathalkisabzi को खाने के लिए, टेस्ट करने के लिए, ठूसने के लिए। और जब तक आप जाओ बनाओ और आप लोग भी खाओ पियो मौज करो और आप लोग भी ठूसो और ठूसते ठूसते ना मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you for watching, bye bye.